नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel DJ sir classes में। आज हम पढ़ रहे हैं हिंदी और हिंदी में हमारे चल रहे हैं SSC-GD से संबंधित एमसीक्यू। मैं इससे पहले की जो 16 नवंबर को एग्ज़ाम हुआ था 2021 की, उसकी फर्स्ट शिफ्ट का पेपर मैं सॉल्व करवा चुकी हूँ। आज हमारा चलेगा उसी 16 नवंबर को सेकंड शिफ्ट का पेपर हम यहाँ पर आज हल करेंगे। इससे पहले कि अगर मेरी क्लासें ना देखे हो तो पहले आप उसे देखिए यूट्यूब पे जाकर, और मेरी ये क्लासें क्रमबद्ध यहाँ पर यूट्यूब पे चलती रहेंगी और नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो SSC-GD का इसी से संबंधित यहाँ पर हम प्रश्नोत्तरी को, विगत परीक्षाओं की प्रश्नोत्तरी को यहाँ पर हम क्रमबद्ध यहाँ पर सॉल्व करेंगे। चलते हैं, हमारा समय ना गंवाते हुए सेकंड शिफ्ट की यहाँ पर 16 नवंबर को आप देख चुके हो कांस्टेबल SSC-GD का जो पेपर हुआ था उसका सेकंड शिफ्ट के हम पेपर को यहाँ पर हल करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस आपका। देखिए जो आपका फर्स्ट पेपर प्रश्न है वो है ऊपर की ओर जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। यानी यहाँ पर एकल शब्द के बारे में बात की गई है। एकल शब्द एक वाक्य दे दिया गया होता है। एकल शब्द होता क्या है, एक वाक्य दे दिया गया होता है। उन वाक्यों में से आपको उस वाक्य के लिए आपको चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन जो सही होता है वह चयन करना होता है। ये आपका एक शब्द, यानी इसको हम कहेंगे एकल शब्द, या फिर इसको एक नाम से और जानते हैं हम एकल या एक आर्थी शब्द, एक आर्थी शब्द। अब वाक्य के लिए जो चयनित शब्द है वो हमें यहाँ पर चयन करना है। ऊपर, ऊपर की ओर जाने वाला, ऊपर की ओर जाने वाला का वाक्यांश के लिए शब्द। प्रतिगामी, प्रतिगामी नहीं होगा, प्रतिगामी होता है आपका साथ साथ चलने वाला। आगामी यानी आने वाला, आगामी यानी आने वाला। अधोगामी, अधोगामी यानी नीचे की तरफ, और ऊर्ध्व यानी ऊपर की ओर जाने वाला। अधोगामी यानी नीचे, ऊर्ध्व यानी ऊपर। और यहाँ पे हमसे पूछा क्या गया है, ऊपर की ओर जाने वाला, यानी ऊपर की ओर क्या जाएगा, ऊर्ध्व। यहाँ पर उत्तर आपका क्या आने वाला है, ऊर्ध्वगामी। तो यहाँ सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी, यहाँ पर आपका यहाँ सही माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं हम। चलिए, जो आपका नेक्स्ट प्रश्न है वो है रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। देखिए ये हम SSC-GD का जो आपके विगत परीक्षाओं में प्रश्न आए हैं वो यहाँ हम हल कर रहे हैं। हल क्यों कर रहे हैं, क्योंकि नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और पेपर किस तरह आता है, पेपर का टाइप क्या होता है, उसको हम ध्यान में रखते हुए यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं, जिससे आपको अंदाजा लग जाए कि प्रश्नों का जो क्रम है, जो प्रकार है, वो इस प्रकार होता है। चलिए, वह वृक्ष की डाली काट रहा है, यहाँ में रिक्त स्थान बनना है। वह वृक्ष की सामान्य डाली काट रहा है, ये प्रश्न गलत है। वह वृक्ष की सखी डाली काट रहा है, ये भी गलत है। आप जो बच्चे हैं इन दोनों ऑप्शनों में से ही देख चयन करोगे, सूखी या सुखी। अब देखिए इसमें डर लग रहा है आपका बड़ा ऊ, ये बड़े ऊ की मात्रा है। बड़े ऊ की मात्रा हमेशा नीचे की तरफ होती है और छोटे ऊ की जो मात्रा है वो हमेशा ऊपर की ओर होती है, यानी ऊर्ध्वगामी, ऊपर की ओर है। ये क्या है आपके छोटे ऊ की मात्रा। और ये है आपकी सूखी और ये है आपकी सुखी। सुखी यानी खुशहाल, सुखी यानी क्या होगा? खुशहाल, खुशहाल, खुशी। वो अपना जीवन कैसे काट रहा है? सुखी जीवन काट रहा है। अब ऐसा होना सुखी जीवन जो इस ऐसे प्रश्नों में बच्चों का अगर मात्रा संबंधी अशुद्धि आती है, बहुत से बच्चे होते हैं भाई सुखी सुखी, इन दोनों में मात्रा का वो है। और जिन बच्चों का मात्रा संबंधी ज्ञान आपका कम है तो वो जरूर इस प्रश्न में गलती करेंगे। प्रश्न में क्या गलती करेंगे, इसमें मात्रा का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। अब देखिए यहाँ आपके क्या लग रहा है, बड़े ऊ की सूखी, और ये क्या है सुखी। जब भी आपका आता है ये सु, सु, सु में हमेशा यदि ये सु आपको दिखता है, ये क्या है उपसर्ग है। सु क्या है आपका उपसर्ग। अब सु यानी सुंदर होता है, सु यानी सुंदर। अभी इस सु से ही बने सु यानी, सु यानी क्या होता है, सु यानी सुलेख भी होता है, सु यानी सुलेख भी हो गया। सु यानी क्या हो गया, सु यानी सुखी भी हो गया, सु यानी क्या हो गया, सुखी भी हो गया। अच्छा सुलेख यानी और क्या होता है, सु यानी होता है आपका सूरती लेख भी होता है, सूरती लेख भी होता है। समझ में आ गया? तो ये क्या है आपका सुंदर, यानी सु क्या है आपका उपसर्ग है। तो यहाँ पर सु या किसका आपको दे रहा है, खुशहाल का, सुख का, सुख। तो यहाँ पूछा क्या गया है, वह वृक्ष की सूखी, सूखी यानी आपका क्या है, जो मुरझा गई है वो डाली को क्या कर रहा है, काट रहा है। तो आपका उत्तर क्या आएगा, सी ऑप्शन यहाँ पर आएगा। बहुत से बच्चे जिनकी मात्राओं का ज्ञान में आपके कमी है, मात्रा का ज्ञान में अभाव है, वो बच्चों को इसमें गलती हो सकती है प्रश्न में। तो दोबारा देखिए, सु क्या है आपका उपसर्ग है। सु से कितने सारे शब्द बने, सु से यानी सुंदर होता है, सु से सुलेख होता है, लेख कैसा है, सुंदर है, और सुखी सूरती लेख, तो इस समय क्या लगती है, छोटे ऊ की मात्रा लगती है। आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर।
चलिए जो हमारा नेक्स्ट प्रश्न है वो है, आग में कूदना मुहावरे का सही अर्थ है। आग में कूदना बहुत ही शान अच्छा क्वेश्चन है, आराम से आप दे सकते हैं। मदद करना, मूर्ख होना, जान जोखिम में डालना या पश्चाताप करना। बहुत सरल प्रश्न है, आराम से दे सकते हैं इसका उत्तर। उत्तर नंबर सी यहाँ सही होगा, आग में कूदना यानी जान जोखिम में डालना, यहाँ सही उत्तर होगा, ऑप्शन आपका सी सही है। नेक्स्ट प्रश्न पे चर्चा कर लेते हैं हम। विशाल का विलोम शब्द है। विशाल, विशाल का विलोम पूछा गया है। जब विलोम शब्दों की बात आती है तो जो शब्द आपको दिया गया होता है पहले उसका अर्थ जानने की कोशिश करें। विशाल यानी बड़ा, विशाल का अर्थ क्या होता है? बड़ा, या फिर हम कह सकते हैं महान। ये क्या होता है? इसका अर्थ होता है। क्या है? अर्थ। अब बड़ा या महान इसका अर्थ हमें पता चल गया तो हमका इसका विपरीत देखना है। तो इसमें देखिए विशाल विराट भी इसका नहीं होगा, विराट इसका क्या है? पर्यायवाची है। विकराल भी इसका पर्यायवाची है। समानार्थी शब्द है। क्षणिक यानी होता है थोड़ा, ठीक है। लघु, लघु इसका उत्तर सही होगा। लघु यानी क्या होता है? छोटा। लघु का अर्थ क्या होता है? छोटा। तो आपको विपरीत देखना है तो हमें पहले अर्थ विलोम शब्दों से संबंधित यदि प्रश्न आता है तो सबसे पहले जो दिया गया है उसका अर्थ जानने की कोशिश करें। जैसे ही आपका अर्थ बोध होगा तो ही वैसे ही आप उसका उत्तर निकाल लेंगे। तो यहाँ क्या है आपका? विशाल का लघु। अगर आप इन दोनों में चुनते हैं विकराल या विराट, तो ये इसके समानार्थी शब्द है। समानार्थी यानी पर्यायवाची शब्द, ठीक है। तो इसका विलोम क्या है? लघु। उत्तर डी यहाँ पर आपका सही होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए जो नेक्स्ट प्रश्न है वह है आपके सामने वाक्य से संबंधित प्रश्न है। चलिए दिए गए वाक्य का वो भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। मैं वो भाग ज्ञात करना है जिसमें त्रुटिपूर्ण वाक्य है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि कोई त्रुटि नहीं है चुने। चलिए शकीला भोपाली प्रसिद्ध कव्वाली गायकी है, प्रसिद्ध गायकी है। देखिए तो फर्स्ट आपका है उसका क्या है? शकीला। शकीला कौन है? एक स्त्री है। शकीला भोपाली प्रसिद्ध कव्वाली गायकी। यहाँ क्या उत्तर आएगा आपका? गायकी। भाई गायकी नहीं होती, गायिका होती है। जब स्त्री है तो उसके लिए गायिका शब्द इस्तेमाल में आएगा, ना कि गायकी। गायिका।
गायिका शब्द आएगा यहाँ पर, ना कि गायकी। तो इसलिए अशुद्धि कहाँ पर है आपके? ऑप्शन नंबर तीन में अशुद्धि है। तो ऑप्शन नंबर तीन कहाँ आ रहा है भाई? उत्तर नंबर आपका बी में आ रहा है ये। तो गायकी की जगह क्या आएगा? गायिका। चलिए ये हमारा उत्तर क्या आएगा यहाँ पर सही? उत्तर नंबर बी। बहुत बार क्या होता है बच्चा पढ़ते पढ़ते भूल जाता है। अब देखिए गायकी शब्द दे दिया गया है, बहुत सा बच्चा तो यही सोचेगा कि गायकी और गायिका, पर गायकी यानी गा रही है और गायिका क्या है उसका स्त्रीलिंग, गायक का, ये स्त्रीलिंग है, इस वजह से इसका परिवर्तन हो गया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर बात कर लेते हैं। चलिए प्रश्न है आपके सामने, समानार्थी शब्द पूछा गया है। समानार्थी, समानार्थी जिसे हम पर्यायवाची के नाम से जानते हैं। बहुत सी बार तो बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाता है कि समानार्थी है क्या। समानार्थी शब्द होते हैं पर्यायवाची, पर्यायवाची को ही समानार्थी शब्द कहा जाता है। तो समानार्थी शब्द देखना है। युक्ति, युक्ति, युक्ति यानी कहते मुझे एक युक्ति आई है, युक्ति यानी उपाय, युक्ति यानी क्या होता है? उपाय। उत्तर नंबर ए यहाँ पर सही होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए आपका जो प्रश्न है वह है आपके लिए एक शब्द चुनना है। एक शब्द से संबंधित प्रश्न पहले भी आ चुका है। एक शब्द यानी एकल शब्द, एक शब्द यानी एकल, या फिर हम इसे कह सकते हैं एकार्थी शब्द, यानी कोई वाक्य दे दिया जाता है, उस वाक्य के लिए हमें चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं। उस वाक्य के लिए हमें चार ऑप्शन में से एक शब्द जो उसका वाक्य का सही अर्थ बोध करा रहा है उसको चयन करना होता है। चलिए वाक्य क्या है? प्रार्थना या निवेदन करने वाला, प्रार्थना या निवेदन करने वाला पार्थी कहलाता है। स्तुति तो नहीं कहलाएगा, स्तुति यानी क्या होता है? प्रार्थना करने वाला, प्रार्थना करने वाला जो भगवान के ईश्वर का ध्यान कर रहा है, स्तुति कर रहा है, वो कहलाता है। भक्त वत्सल, भक्त वत्सल यानी भक्त के लिए कहा गया है, और भजन यानी ईश्वर के भजन गा रहा है। तो यहाँ पर प्रार्थना या निवेदन करने वाला, जैसे कि मान लीजिए आप प्रार्थना अध्यापक के पास गए तो वहाँ आप अपनी एप्लीकेशन या आपके प्रार्थना पत्र लिख रहे हो, तो मुझे इतने दिन की छुट्टी चाहिए, तो आप कौन हो? पार्थी हो, समझे आया? तो वहाँ आपके शब्द, इनमें से कोई शब्द नहीं आएगा, क्या आएगा? पार्थी शब्द प्रयोग में लाया गया है। ये ज़्यादातर कार्यालय जो पत्र होते हैं उनमें प्रयोग में लाया जाता है पार्थी शब्द। यहाँ इन सब में से कोई भी नहीं होगा, इनमें से आपका उत्तर क्या आएगा? उत्तर बी यहाँ पर सही माना जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पर आ जाते हैं, नेक्स्ट प्रश्न में चर्चा करते हैं।
आपका जो प्रश्न है, प्रश्न आठ, वो है आपके सामने। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। यदि विकल्प में किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है तो नहीं का चयन करना है, यदि है तो है का चयन करना है। चलिए देखते हैं। भाई साहब को मुझे एक रुपया दिया। भाई साहब को, भाई साहब को, को नहीं आएगा यहाँ, भाई साहब को, यहाँ को नहीं। भाई साहब कौन है? भाई साहब कौन है? भाई साहब कर्ता कारक है। कारक संबंधी अशुद्धि है यहाँ पर। जो अशुद्धि क्या है? कारक संबंधी अशुद्धि। हम कारक संबंधी अशुद्धि। अब कौन सी है? भाई साहब को नहीं, को किसके साथ आता है? को हमेशा कर्म के साथ आता है। को किसके साथ जुड़ता है? को हमेशा कर्म के साथ जुड़ता है। अब कर्म के साथ तो यहाँ है नहीं, कर्म तो यहाँ पे, कर्म का तो यहाँ पे अभाव है। भाई साहब ने, यहाँ अशुद्धि किसकी है? कर्ता कारक के। कर्ता के साथ सदैव ही ने का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? ने का। कर्ता के साथ किसका प्रयोग होगा? ने का। तो यहाँ कर्ता क्या है? भाई साहब। भाई साहब ने, ने मुझे एक रुपया दिया। तो इस तरह का जो अशुद्धि आ रही वो वाक्य देख लेते हैं हम। भाई साहब द्वारा, ये भी नहीं होगा। ये किसमें गया? ये करण कारक में गया। किसमें गया? करण कारक के अंतर्गत गया। भाई साहब ने, ये आया आपका उत्तर कर्ता कारक। ये आएगा आपका कर्ता कारक। ठीक है, तो हमारा उत्तर बी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। हमें उत्तर मिल चुका है, उत्तर नंबर बी यहाँ पर हमारा सही माना जाएगा। चलिए आ जाते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। प्रश्न नंबर नौ, रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए उपयुक्त, सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। देखिए फिर वही एकल शब्द आया यहाँ। रोगी ने चिकित्सक से परामर्श किया। क्या लिया? परामर्श। आज्ञा नहीं लिया, मंत्रणा, मंत्रणा भी नहीं ली। रोगी, रोगी ने चिकित्सक से क्या लिया? परामर्श। हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो परामर्श ही लेने जाते हैं, आज्ञा थोड़े ना लेने जा रहे हैं। तो ये क्या आएगा यहाँ पर? उत्तर नंबर डी यहाँ पर सही माना जाएगा। तो उत्तर है आपका परामर्श। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए, बस आपको पढ़ने की आवश्यकता है, नहीं लगता कठिन प्रश्न है, लेकिन आप पढ़ोगे ही नहीं तो फिर तो सब चीज़ कठिन ही लगेगी। पढ़ना आवश्यक है, नियमित रूप से पढ़ना आवश्यक है। जब तक आप किसी चीज़ को ढंग से नहीं पढ़ोगे, सॉल्व नहीं करोगे, नियमित अध्ययन नहीं होगा तो चीज़ें कैसे हल हो पाएंगी। नियमित रूप से अध्ययन अत्यंत आवश्यक है, तभी आप प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो बिना समय गंवाए आसानी से दे पाएंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर आते हैं। दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? मैंने सारा माल उसके हाथ में बेच दिया। मैंने सारा माल उसके हाथ में बेच दिया। बेच, ए ऑप्शन में है आपका बेच, बी में है दिया है, सी में है मैंने सारा माल और डी में है उसके हाथ में। भाई यहाँ पर मैंने सारा माल उसके नहीं आएगा, उत्तर नंबर डी ही यहाँ पर आपका गलत है। उसे, मैंने सारा माल उसके उसके हाथ में बेच दिया, ये आपका जो वाक्य है यहाँ पर ये अशुद्ध है। मैंने सारा माल उसे बेच दिया, यहाँ पे क्या आएगा, उसके की जगह मैंने सारा माल उसे बेच दिया, उसके हाथ में नहीं उसे बेच दिया। तो यहाँ वाक्य में आपके जो अशुद्धि है उसे, उसके की जगह आपके क्या आएगा, उसे, उसके की जगह यहाँ पर क्या आएगा, मैंने सारा माल उसे बेच दिया। तो यहाँ अशुद्धि किसमें है, ऑप्शन नंबर डी में यहाँ पर अशुद्धि है। आगे चलते हैं, प्रश्न है आपके सामने, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। चलिए जो आपका प्रश्न है वो अब स्टार्ट हो रहा है, देखते हैं। रात दस बजे से रात दस बजे से दिल्ली में जंक्शन से हम कश्मीर मेल में सवार हुए। चलिए देखते हैं चार ऑप्शन में से कौन सा अशुद्ध है, यानी यहाँ वाक्य संबंधी अशुद्धि का प्रश्न है। तो ये जो प्रश्न का जो प्रकार है वो क्या है आपका, वाक्य संबंधी, वाक्य संबंधी अशुद्ध।
पहले हमने क्या देखी? कारक संबंधी अशुद्धि, ठीक है। चलिए, रात दस बजे तक दिल्ली में जंक्शन में हम, इसमें कोई भी अशुद्धि नहीं है, किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है। रात दस बजे से दिल्ली के जंक्शन से हम, रात दस बजे दिल्ली के जंक्शन से, दिल्ली के रात दस बजे से दिल्ली के जंक्शन से, यहाँ पर मैं के स्थान पर के का क्या होगा? रात दस बजे से दिल्ली के जंक्शन से हम कश्मीर मेल में सवार हुए, के आ रहा है रात दस बजे से दिल्ली के। यहाँ पर कौन से, यहाँ पर आपके वाक्य संबंधी अशुद्धि है, उत्तर नंबर यहाँ पर आपका डी ही सही माना जाएगा। ये आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। दिए गए शब्द का विलोम हैं निर्मल, निर्मल यानी शुद्ध, निर्मल यानी शुद्ध, पवित्र। पहले तो इसका अर्थ देख लेते हैं, निर्मल का अर्थ क्या है? शुद्ध, या फिर क्या है? पवित्र। तो पवित्र या शुद्ध, तो फिर इसमें मेला, विमल, गंदा। भाई जो देखिए बहुत से बच्चे तो मेला और गंदा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इसका जो प्रॉपर मीन आएगा वो होएगा मलिन, क्योंकि यहाँ पर निर्मल दिया गया है तो उसी प्रकार हमको मलिन देखना है। मलिन, मलिन यानी अशुद्ध, अपवित्र, ये आपका उत्तर होगा। उत्तर नंबर डी यहाँ पर आपका सही माना, ठीक है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए, आपका उत्तर नंबर प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, सही वर्तनी वाले शब्द का हमें यहाँ पर चयन करना है। भाई आपका शब्द है वनस्पति, सही वर्तनी क्यों है ये देख लेते हैं। जब आपके वन धन पति, संधि संबंधी अशुद्धि है वाक्य की, कौन सी अशुद्धि है? संधि संबंधी अशुद्धि, ठीक है। अब कैसे, जैसे कि मान लीजिए आपके यदि आ या आ के बाद आ या आ के विपरीत आपके क्या आए, विसर्ग आए, ठीक है। और विसर्ग के बाद यदि आपका पाए या फिर आपका का आए, क्या है, पा वर्ग आए या फिर आए आपका पा या फिर आपका क्या है का, तो विसर्ग के स्थान पर स का आगमन होगा। किसका होगा? सा का। तो यहाँ वना धनपति, तो विसर्ग के स्थान पर क्या हुआ? सा का आगमन। तो शब्द क्या बना? वनस्पति। इसी तरह आता है भा, भा के बाद आया आपका कर, तो ये क्या बना आपका? भास्कर। क्या बना? भास, भास्कर। ठीक है, तो इस प्रकार के जो शब्द आते हैं, इसी प्रकार एक शब्द आता है नमः। नमः के बाद आपका कार, मैंने बताया पा या का, पा या का में से कोई भी आए और विसर्ग आ या आ के बाद यदि विसर्ग आए तभी आपका विसर्ग किसमें बनेगा? सा में परिवर्तित होगा। तो नमा, नमा के बाद क्या विसर्ग किसमें बनेगा? सा में। तो शब्द क्या बना आपके पास? नमस्कार। क्या बना? नमस्कार। तो इसी तरह इससे कौन सी अशुद्धि है आपकी? संधि संबंधी अशुद्धि है। वैसे तो आपको सारे ही शब्द शुद्ध लग रहे होंगे ना पढ़ने वालों को, लेकिन जो पढ़ने वाला बच्चा है वो तुरंत इसका हल निकाल लेगा। कौन सी संधि है भाई? आपके संधि संबंधी अशुद्धि है। क्यों है भाई? वनस्पति, कारण भी हमें पता होना चाहिए। कारण क्या है भाई? किस किस लिए बना है? सा विसर्ग आया है, इससे पहले आया है आपका पा या क आने पे आपके विसर्ग सा में परिवर्तित हो जाता है। मैं बता रही हूँ नियमित अध्ययन करने से आपकी समस्याएं होती है ना, या तो बच्चा या तो शब्दों को ही ध्यान रखे कि हाँ भाई ये शब्द इस प्रकार लिखा जाता है, शुद्ध शुद्ध शब्द है तो वो शब्द शुद्ध कर देगा, या फिर कारण पता होगा तो वो शब्द को शुद्ध करने का आसान तरीका होता है भाई क्यों कारण, किस कारण से ये अशुद्ध माना गया, ठीक है। तो शुद्ध शब्द का उसी प्रकार वो चयन यहाँ पर कर लेगा। तो हमें पता चल गया हमारा कारण। तो वनधनपति आपका वनस्पति है, तो शुद्ध शब्द क्या है आपके पास? असही है। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। दिए गए वाक्य का वो भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है चुने। कई रेलवे के कर्मचारी, कई रेलवे के कर्मचारी कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई ना। तो पहला जो ऑप्शन है कई रेलवे, दूसरे में कर्मचारियों की, तीसरे में गिरफ्तारी हुई, और चौथा में क्या है आपके? कोई त्रुटि। भाई त्रुटि तो है इसकी, कई कई आएगा, कई नहीं आएगा यहाँ पर। रेलवे के कई कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई। यहाँ पर रेलवे के कर कई कहाँ पे आएगा आपका, यहाँ आना चाहिए। रेलवे के कई कर्मचारी की गिरफ्तारी हुई। तो ऑप्शन नंबर डी में आपके जो पहला ही है उत्तर आपका, उसमें ही यहाँ पर आपके क्या है, गलती है। क्या है, कई रेलवे, रेलवे के कर्मचारी, जो आपका शुद्ध वाक्य है वो इस प्रकार बनेगा, रेलवे, रेलवे के कई कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई। ये आपका शुद्ध वाक्य, जो आपका कई है ना वो आगे ना आकर यहाँ फंसेगा। तो इस प्रकार की अशुद्धियों को भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे चलते हैं। चलिए, दिए गए शब्द का समानार्थी देखिए, समानार्थी शब्द के दो प्रश्न आ चुके हैं। पर्यायवाची, समानार्थी यानी पर्यायवाची शब्द क्या है, कोयल। कोयल भाई कीर और काक। कीर, कीर किसे कहते हैं, कीर कहते हैं काक, और कार किसे कहते हैं, कौवा। कोयल का पूछा है, उत्तर है आपका कोकिला। शिखी यहाँ पर नहीं है, शिखी भी आपका कीर, काक और उत्तर नंबर आपका डी यहाँ पर सही है। आगे आ जाते हैं, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन प्रहलाद, उत्तर नंबर सही। कई बार तो बच्चे प्रहलाद इस तरह लिखते हैं, ये प्रहलाद को शुद्ध मानते हैं, जबकि प्रहलाद कौन सा शुद्ध है आपका, प्रहलाद होता है। तो आपका उत्तर नंबर सी यहाँ पर शुद्ध माना जाएगा। आगे आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। शाम को रोगी पर दया आ गई। बहुत साधारण सा प्रश्न है, आराम से इसका उत्तर मिल जाएगा। दया आ गई, क्षमा आ गई, कृपा आ गई, अनुकंपा आ गई। अनुकंपा तो आएगी ही नहीं, ठीक है। क्षमा, क्षमा हम किसी को क्षमा थोड़ी ना कर रहे वाक्य। रोगी पर क्या आ गई आपकी दया आ गई। बहुत साधारण प्रश्न तरह के देखो, दसवीं पास, दसवीं भर्ती की परीक्षा है, बहुत साधारण प्रश्न आते हैं, लेकिन साधारण प्रश्नों को भी हल करने का तरीका और किस प्रकार करना है ये आना अति आवश्यक, ठीक है। तो इसी को ही हम यहाँ पढ़ रहे हैं कि प्रश्नों का जो क्रम है वो किस प्रकार आएगा, प्रश्नों का प्रकार किस प्रकार आएगा, यही यहाँ पर हम देख रहे हैं। और।
चलिए, दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। रेखांकित अंश यानी उसे व्याकरण का अच्छा बोध था, बोध नहीं होता, उसे व्याकरण का अच्छा ज्ञान था। यहाँ पर बोध की जगह क्या आएगा? ज्ञान, व्याकरण का। जैसे कि मान लीजिए मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मुझे ज्ञान है, चीज़ों की बारे में पता है, तो मैं उसी ज्ञान को आप तक दे रही हूँ, तो ये क्या हुआ? आपका ज्ञान हुआ, बोध नहीं होगा। आगे चलते हैं। चंद्रमा के समान मुख वाला वाक्यांश के लिए शब्द चुनिए। बहुत से साधारण प्रश्न आराम से दे सकते हैं। चंद्रमा के समान मुख वाला आपके चंद्रमुख कहलाता है समास। कौन सा समास? बहुव्रीहि समास। समास कौन सा है? बहुव्रीहि। चंद्रमुख किसे कहते हैं? का मुख चंद्रमा के समान है, उपमा दी गई है। यहाँ पर क्या दी गई है? उपमा। बहुव्रीहि समास में होता क्या है? हमें उपमा दी जाती है, उपमा दी जाए या दी जाती है, इसे क्या कहते हैं हम? बहुव्रीहि समास कहते हैं। समास से संबंधित प्रश्न आ चुका है। चंद्रमुख यानी चंद्रमा के समान मुख वाला। अगर यहाँ पर मुख वाली होती, मान लीजिए स्त्रीलिंग होता है, तो यहाँ पर परिवर्तन हो जाता चंद्रमुखी, स्त्रीलिंग में परिवर्तित। आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। कलेजा ठंडा होना, मन में शांति होना, प्रिय होना, बहुत दुखी होना या धीरज रखना। कलेजा ठंडा होना, भाई बहुत सादा आसान को प्रश्न है, आराम से इसको उत्तर दे सकते हैं। कलेजा ठंडा होना यानी मन में शांति होना। क्या होना? मन में शांति होना, कलेजा ठंडा होना। चलिए उत्तर मिल चुका है यहाँ पर आपका, उत्तर नंबर ए यहाँ पर सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चलिए यहाँ आपके एक गद्यांश दिया गया है, उस गद्यांश को पढ़ के ही हम हमारे प्रश्नों का यहाँ पर हल करेंगे। चलिए पहले पद्यांश को हम पढ़ लेते हैं। यहाँ आपके पद्यांश में से आपके पांच प्रश्न बनते हैं, तो पद्यांश को अत्यंत समझकर और आराम से पढ़ना है, क्योंकि उस पद्यांश में ही और गद्यांश में ही आपके क्या है, प्रश्नों के उत्तर छुपे। चलिए, भारतवर्ष है, रिक्त स्थान में आपको शब्द भरना है। भारतवर्ष है और देश में भाषाएं चाहे कितनी भी जितनी भी हो, लेकिन उन सबके भीतर भारत की एक ही, ठीक है। पहले देख लेते हैं गद्यांश के रिक्त स्थान के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द होगा। भारत एक के लिए, भारतवर्ष एक है, ठीक है। भारतवर्ष क्या है? एक है। भारतवर्ष एक है और देश में भाषाएं चाहे जितनी भी हों। तो हमारा उत्तर क्या है यहाँ पर? उत्तर नंबर बी सही होगा। आगे आ जाते हैं, चलिए गद्यांश के रिक्त स्थान दो के लिए सर्वत्र उपयुक्त शब्द का देखना है। तो यहाँ पर हमने एक पढ़ चुके हैं। भारतवर्ष एक है और देश में भाषाएं चाहे जितनी भी हो, लेकिन उन सबके भीतर भारत की एक ही एक ही क्या बसती है? आत्मा। आत्मा, भारत भी, उसके भीतर भारत की आत्मा, आत्मा अपने को, ठीक है। तो अपने को आप तीसरे प्रश्न का हमें यहाँ पर उत्तर देखना, तो तीसरे प्रश्न की तरफ चलेंगे। उत्तर नंबर आप क्या आएगा आपका? ए यहाँ पर सही माना जाएगा। आगे आ जाते हैं, चलिए पहले में आपका क्या था? एक, दूसरे में क्या आया था आपके? आत्मा। आत्मा अपने को संशोधित, अर्पित या प्रदर्शित या अभिव्यक्त, अभिव्यक्त करती है, अभिव्यक्त करती है। तो उत्तर नंबर डी यहाँ पर सही होगा, अभिव्यक्त करती है। ठीक है, एक ही गंगोत्री का जल है जो अनेक नदियों में बह रहा है, एक ही सूर्य का। आगे नेक्स्ट प्रश्न में आ जाते हैं, एक ही सूर्य का बिंब, यहाँ प्रकाश नहीं दर्पण रस चित्र, एक ही सूर्य का बिंब है, बिंब यानी आपका प्रकाश, बिंब, बिंब है जो अनेक पात्रों में जगमगा रहा है, अनेक पात्रों में जगमगा रहा है, एक ही। हम नेक्स्ट प्रश्न में आते हैं, एक ही, एक ही बल नाम अर्थ भाव, एक ही भाव है, ठीक है, भाव है जो अनेक छंदों में फूट रहा है। चलिए आप इसको पूरे को भर लेते हैं। भारतवर्ष एक है और देश में भाषाएं जितनी भी हो उन सबके भीतर एक ही आत्मा, आत्मा अपने आप को अभिव्यक्त, अभिव्यक्त करती है। एक ही गंगोत्री का जल है जो अनेक नदियों में बह रहा है और एक ही सूर्य का बिंब, एक ही सूर्य का बिंब है जो अनेक पात्रों में जगमगा रहा है और एक ही भाव है एक ही भाव है जो अनेक पात्रों में, अनेक छंदों में फूट रहा है। वेद, उपनिषद, रामायण और महाभारत यही वे घाट हैं जहाँ पर हमारी सभी भाषाएं पानी पीती हैं। तो भारत भारत के बारे में बताया गया है, भारतवर्ष के बारे में बताया है, भारत की प्रसिद्धि का गुणगान किया गया है इस गद्यांश के अंतर्गत। तो हमने हमारे पूरे प्रश्न को जो पांच हमारे उत्तर थे गद्यांश से संबंधित उनको हमने रिक्त स्थानों में भर दिया है। पूरा हमने गद्यांश को पढ़ भी लिया है। गद्यांश से संबंधित आपका कोई भी प्रश्न गलत गलत नहीं होने वाला यदि आप ध्यानपूर्वक पढ़ोगे। ध्यानपूर्वक पढ़ने से ही आप अपने गद्यांश से संबंधित प्रश्नों का हल दे सकते हो। इसमें से आपका कोई प्रश्न गलत नहीं होगा। लेकिन आपको ऐसा नहीं कि हमारे गद्यांश हमने पढ़ लिया तो यहाँ से हमारे प्रश्न। हिंदी व्याकरण में आपको चीज़ों की सारी जो आपका प्रकरण है उनकी को तैयार करना ही होगा, निरंतर अध्ययन से होगा, क्रमबद्ध अध्ययन से होगा वो सारी चीज़ें। तो हम क्या SSC-GD की से संबंधित प्रश्नोत्तरी को यहाँ हल कर रहे हैं और यही प्रयास हमारा निरंतर कक्षाओं में चलता रहेगा। मेरी निरंतर क्लासें आपको यूट्यूब पे देखने को मिलेंगी। चलिए देखते हैं आगे। ये हमारी जो क्लास है SSC-GD की आज समाप्त हो गई है। आज इसी से संबंधित प्रश्नोत्तरी को हम अगली क्लास में हल करेंगे। आज के लिए इतना ही। आज के लिए।